Hi guys, today I will teach you environment from class first. Open your book, page number 13, chapter 4, clean fit and healthy. ये हम आपको पढ़ा चुके हैं। इसके आगे का चैप्टर आपको पढ़ाते हैं। चलिए देखते हैं इसके आगे क्या दिया हुआ है। तो आपको ये फर्स्ट पिक दिख रही होगी जिसमें लिखा है get hair cut every month, बाल हर महीने कटवाएँ। नेक्स्ट पिक में क्या है, wash hands with soap and water after using toilet. हम टॉयलेट यूज, हमें टॉयलेट यूज करने के बाद क्या करना चाहिए, अपने हाथों को साबुन और पानी से धुलना चाहिए। थर्ड पिक में क्या है, कॉम्ब हेयर प्रॉपरली, हमें बालों में अच्छी तरह से कंघी करनी चाहिए। Next, use handkerchief to rub your nose, अपनी आँख नाक को रगड़ने के लिए हमें रुमाल का उपयोग करना चाहिए। लास्ट पिक में क्या है, wash eyes with clean water, हमें आँखें साफ पानी से, स्वच्छ स्वच्छ पानी से धोएँ। Do not rub eyes with hands, आँखों को हाथों से ना रगड़ें। इसके बाद क्या दिया हुआ है, if you follow the above mentioned rules, यदि हम उपयुक्त नियमों का पालन करते हैं, germs will be away from us and we will not get sick, तो रोगाणु हमसे दूर हो जाएँगे और हम बीमार नहीं होंगे। Our clean body make our clean body makes us look smart and healthy, हमारा स्वच्छ शरीर हमें स्मार्ट और स्वस्थ दिखता है, दिखेगा। It keeps us fresh too, यह हमें तरोताज़ा भी रखता है। इसके बाद क्या दिया हुआ है, फॉलो these food habits, हमें इसमें कुछ खाने की आदतें लिखी हुई हैं, इन्हें फॉलो करें। तो फर्स्ट क्या है, we should wash hand before and after eating food, हमें खाना के खाना खाने से पहले और खाना और बाद में हाथ धोना चाहिए, यानी हमें खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद अपने हाथ धुलने चाहिए। Next, we should not eat things sold in the open place because fly sit on fly sit on them, हमें खुली जगह में बिकने वाली चीज़ों को नहीं खाना चाहिए क्योंकि मक्खियाँ उन पर बैठती हैं। They infect these things with diseases causing germs, वे रोग पैदा करने वाले कीटाणुओं से इन चीज़ों को संक्रमित करते हैं। आपका ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। इसकी एक्सरसाइज आपको नेक्स्ट डे कराएंगे। Thank you.